हेलो दोस्तों, आज का जो हमारा topic है वो है परितंत्र और उसकी अवधारणा के बारे में। इस topic में हम पढ़ेंगे कि परितंत्र क्या है, उसके घटक कौन-कौन से हैं, इसके प्रकार कौन-कौन से हैं, परितंत्र का महत्व और इसके संभावित खतरों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। हमारा पहला topic है परितंत्र या पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है, जिसको इंग्लिश में इकोलॉजी बोलते हैं। देखो, पारिस्थितिकी तंत्र वह तंत्र होता है जिसमें पर्यावरण के जैविक तथा अजैविक कारक मिले होते हैं। जैविक और अजैविक कारक क्या होते हैं? जैविक कारक को अगर हम सरल भाषा में जानें तो जैविक कारक का मतलब होता है जो चीज़ जीवित हैं, जैसे प्रथम पोषी स्तर, द्वितीय पोषी स्तर, तृतीय पोषी स्तर। प्रथम पोषी स्तर में पेड़ पौधे आते हैं, पेड़ पौधे भी जीवित हैं। सेकंड पोषी स्तर जो होता है यानी द्वितीय पोषी स्तर जो होता है उसमें जितने भी उन पे आश्रित होते हैं वो आते हैं और थर्ड में हम आते हैं। तो ये सारे सो अगर सरल भाषा में बोला जाए तो जितने भी लोग जीवित हैं वो जैविक परितंत्र के कारक हैं। अब बात करते हैं अजैविक कारक। अजैविक कारक में आते हैं जो दूसरी भाषा में बोला जाए जो जिंदा नहीं है, जैसे वनस्पति और हवा, मिट्टी, चट्टान, जल, ये सारे जीवित नहीं है, ये अजैविक कारक होते हैं पर्यावरण के। इसके बाद हमारा अगला topic आता है खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के बारे में। क्या होता है खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल? देखो, सबसे पहले हम खाद्य श्रृंखला की बात करेंगे। परितंत्र में सभी जीवित रहने के लिए एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। यानी एक हम अपने परितंत्र की बात कर रहे हैं तो उसमें देखो हम ना एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं। तो प्रत्येक जीव अन्य जीव का भोजन बन जाता है और इसी प्रकार एक श्रृंखला बन जाती है जिसे हम खाद्य श्रृंखला बोलते हैं। जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, चित्र में आप सब देख सकते हैं कि पहला पोषी स्तर पौधा, पौधे को खा रहा है हिरन और हिरन को खा रहा है शेर। और सही अगर इसकी जगह दूसरा एक स्तर ले ले तो शैवाल होता है, शैवाल को मच्छर के जब लार्वे होते हैं वो खाते हैं और लार्वे को मछली खाती है और मछली को पक्षी खा जाते हैं या हम खा जाते हैं। इसको खाद्य श्रृंखला क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये एक श्रृंखला यानी एक चेन का निर्माण करता है। अगर इस चेन में से एक भी जानवर या एक भी पोषक स्तर हटता है तो पूरी श्रृंखला नष्ट हो जाएगी। जैसे अगर सारे हरे घास ख़त्म हो जाए तो उनके, उनको खाने वाले जीव जंतु जैसे हिरन, वो मर जाएगा। हिरन नहीं रहेंगे तो शेर नहीं रहेगा, तो पूरी श्रृंखला क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है। इसलिए हम इसको चेन या खाद्य श्रृंखला बोलते हैं। अब हमारा अगला आता है खाद्य जाल। खाद्य जाल क्या होता है? देखो, खाद्य जाल एक ऐसी श्रृंखला या ऐसा नेटवर्क होता है जिसमें एक जीव दूसरे पे डिपेंड तो होता है, लेकिन अगर वो उसको ना मिले तो वो दूसरा, दूसरी कोई चीज़ भी खा सकता है। इसलिए ये चेन नहीं, एक जाल बन जाता है। इसको हम एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे मान के चलो एक पौधा है, पौधे को कोई हिरन खा रहा है, ठीक है, हिरन, अगर हिरन नहीं भी रहता है तो शेर कोई और जानवर का शिकार कर लेता है। अगर मान के चलो सारे हिरन ख़त्म हो जाते हैं तो शेर कोई और जान, कोई और जानवर खा लेगा, तो उस पर उसको उस पर डिपेंड नहीं है। इस तरह वो चेन टूटेगी नहीं। तो अगर इसका हम सीधा सा एग्जाम्पल लें तो जैसे मान के चलो कोई पौधा है, पौधे को भेड़ बकरी भी खा रही है, गाय भैं, गाय भैंस भी खा रही है, खरगोश भी खा रहा है। और अब बात करते हैं दूसरे जीव की जो मांसाहारी होते हैं। तो अगर वो मांसाहारी जीव जैसे शेर है, उसको हिरन नहीं मिल रहा है तो वो खरगोश भी खा लेगा, खरगोश नहीं मिल रहा है तो भेड़ बकरी भी खा लेगा। तो इस तरह ये एक पूरी एक श्रृंखला यानी चेन नहीं बनती, एक जाल बन जाता है जिसको फूड वेब बोलते हैं, जैसे आप सब चित्र में देख सकते हैं। तो इस तरह इसमें से कोई एक जानवर विलुप्त भी हो जाता है, नष्ट भी हो जाता है, तो श्रृंखला या यानी जो चेन होती है इसको कोई प्रभाव नहीं पड़ता और ये टूटती नहीं है। यह इसका फ़ायदा होता है। खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में एक आखिरी बात यह आती है कि इसमें 10 परसेंट ऊर्जा प्रवाह का नियम होता है। यानी घास को जब हिरन खाता है तो उसमें तो 100 परसेंट ऊर्जा जाती है, लेकिन जब हिरन को शेर खाता है तो उसमें 10 परसेंट ऊर्जा जाती है, बाकी 90 परसेंट ऊर्जा नष्ट हो जाती है। ये आपने टेंथ के साइंस में पढ़ा होगा। अब आता है हमारा अगला परितंत्र के प्रकार। परितंत्र के कितने प्रकार होते हैं? देखो, परितंत्र को वैसे वैसे तो इसके कई प्रकार होते हैं, लेकिन जो आपके सिलेबस में है वो है पहला वन परिस्थ, वन परितंत्र, दूसरा है घास परितंत्र, तीसरा है जल परितंत्र। तो ऐसे ही इसमें हम अन्य परितंत्रों के बारे में भी पढ़ेंगे। तो देखो, हमारा पहला परितंत्र आता है वन पारिस्थितिकी तंत्र। क्या होता है वन पारिस्थितिकी तंत्र? वन पारिस्थितिकी यानी वन परितंत्र में सबसे पहले तो पेड़ पौधे, झाड़ियाँ, लताएँ, इन सब का समुदाय मिलकर इसका निर्माण करता है। इस परितंत्र के मुख्य जो तत्व होते हैं वो होते हैं तापमान, मृदा यानी मिट्टी, आर्द्रता यानी नमी। ये सब मिलके वन परितंत्र का निर्माण करते हैं। कुछ फूल देने वाली प्रजातियाँ, कुछ फूल ना देने वाली प्रजातियाँ, स्तनपायी, सरीसृप, जलस्तर, मछली तथा सारे मिलकर इस परितंत्र का निर्माण करते हैं और इस परितंत्र में पाए जाते हैं। यहाँ तक कि मनुष्य भी इस परितंत्र का भाग है। वन परितंत्र के प्रमुख जीव हाथी, गेंडा, शेर, लोमड़ी, मिंक, ये सब है। अन्य भी हैं, मैं सबके नाम नहीं ले रहा। अगला जो हमारा है वो है घास परितंत्र। घास परितंत्र ऐसे वृक्षहीन क्षेत्र होते हैं जहाँ बड़ी मात्रा में घास की प्रजातियाँ पाई जाती हैं, क्योंकि यहाँ पे वर्षा कम होती है और झाड़, वर्षा कम होने के कारण यहाँ पे झाड़ और घास फास ज़्यादा उग जाते हैं। उत्तरी अमेरिका के प्रेयसी व दक्षिण पश्चिमी रूस के स्टेपी चारागाह इस परितंत्र का सबसे अच्छा उदाहरण है। इस प्रकार के परितंत्र में साग भक्षी अधिक पाए जाते हैं जो घास वास को ज़्यादा खाते हैं। कभी-कभी तो इन क्षेत्रों को कृषि क्षेत्र में बदल दिया जाता है क्योंकि यहाँ में ना उर्वरता दर ज़्यादा होती है, इसलिए फसल अच्छी हो सकती है। यह परितंत्र पृथ्वी के 20 परसेंट भागों पर फैला हुआ है और अलग-अलग देशों में इस परितंत्र को अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे अफ्रीका में से सावना, दक्षिण अमेरिका में से पंपसा, ऑस्ट्रेलिया में से डाउन्स। इस परितंत्र के प्रमुख जीवों में गधे, जेवरा, चिंकारा, बकरियां ये सब आते हैं। यह परितंत्र दूध व चमड़ा उद्योग का आधार है। भारत में आठ प्रकार के चारागाह परितंत्र पाए जाते हैं।
अब हमारा अगला topic आता है मरुस्थली परितंत्र। क्या होता है मरुस्थली परितंत्र? मरुस्थली परितंत्र पृथ्वी के एक ऐसा क्षेत्र है, पृथ्वी का एक ऐसा भाग है जहाँ पर औसतन वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है। यही नहीं, यहाँ पर लंबे समय तक आर्द्र शुष्क क्षेत्र और आर्द्र जलवायु रहती है जिसमें गर्मी ज़्यादा रहती है। जैसे राजस्थान का थार रेगिस्तान, लद्दाख जैसे ठंडे मरुस्थल भी पृथ्वी पर उपस्थित हैं। मरुस्थली पृथ्वी एक बटा सातवां भाग ये धरती का घेरा हुआ है। यही नहीं, यहाँ पे पाए जाने वाले कुछ झाड़ियाँ जैसे नागफनी, बबूल इत्यादि हैं। यहाँ पे पाए जाने वाले जानवरों में लोमड़ी, रेगिस्तानी बिल्ली, रेगिस्तानी लोमड़ी, पक्षी तथा अन्य दुर्लभ प्रजातियाँ शामिल हैं। यहाँ पे कुछ खेती भी की जाती है जैसे बाजरा, गेहूँ, जौ, मक्का, इन सब की यहाँ पे खेती की जाती है। तो ये था हमारा रेगिस्तानी परितंत्र या मरुस्थली परितंत्र। अगला जो हमारा topic है वो है जलीय परितंत्र। जलीय परितंत्र, इस परितंत्र में पौधे, पेड़, प्राणी तथा अन्य प्रजाति जल में रहने वाले, जल जल में रहने में सक्षम होते हैं तथा मनुष्य का पूरा का पूरा जीवन जलीय परितंत्र पर निर्भर होता है, क्योंकि हम जो जल होता है वो पीने के लिए, कृषि के लिए, हर काम के लिए प्रयोग करते हैं। इसलिए जलीय परितंत्र सारे परितंत्र में से सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। जल परितंत्र के कुछ भाग होते हैं, जैसे पहला है तालाब परितंत्र। तालाब परितंत्र में मछली, मेंढक, घों, घोंघे, केचुए, ये सारे इसमें पाए जाते हैं, जैसे आप चित्र में देख सकते हैं। अगला है झील परितंत्र। झील परितंत्र भी इसका एक भाग है और भारत में अधिकतर झील झील जो है वो हिमालय, सतलुज, गंगा और ब्रह्मपुत्र के मैदानों में पाई जाती है। इसी में अगला आता है नदी परितंत्र। नदी परितंत्र भी इस परितंत्र का एक महत्वपूर्ण भाग है। नदी परितंत्र वर्षा भर जल इसमें हर साल, मतलब पूरे साल इसमें जल भरा रहता है और इसी से, इसी कारण कभी बाढ़ भी आती है और यही हमारे पानी पीने का भी स्रोत माना जाता है। अगला लास्ट आता है हमारा समुद्री परितंत्र। इस प्रकार के परितंत्र में जो जल होता है वो खारा होता है और समुद्री परितंत्र के कुछ उदाहरण हैं जैसे हिंद महासागर, अरब सागर, बंगाल की खाड़ी इत्यादि। पृथ्वी के लगभग इकहत्तर परसेंट भाग पर जलीय परितंत्र है, यानी पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत भाग जलीय परितंत्र से घिरा हुआ है। अब हमारा लास्ट topic आता है परितंत्र का महत्व और उसके संभावित खतरों के बारे में। देखो, परितंत्र ना जीवन का आधार है। यह जीवमंडल की ऐसी इकाई है जिसमें जीवन संभव है। परितंत्र के बिना कोई जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकता। परितंत्र केवल जीवन जीने के लिए नहीं, लेकिन यह हमारी निजी ज़िंदगी की मूलभूत आवश्यकताओं को भी पूरा करता है। परितंत्र एक ऐसी जगह है जिसने हमें शरण दी है, हमें रहने के लिए जगह दी है। परितंत्र ही मानव जीवन का आधार माना जाता है। लेकिन आज मानव ने अपने लालच और लाभ और लालसा से परितंत्र को इतना नुकसान पहुंचाया है जिसका कोई उपाय नहीं है। हमारी तेज़ी से बढ़ती जनसंख्या, घनी समाज, घनी आबादी, प्राकृतिक संसाधन, ऊर्जा ऊर्जा का अत्यधिक हम दोहन कर रहे हैं, ये सबने परितंत्र को बड़ा ही नुकसान पहुंचाया है। इसका असर उन पे रहने, परितंत्र में रहने वाले अन्य जीव पर भी दिख रहा है। कुछ जीव जो विलुप्त होते जा रहे हैं, ग्लेशियर पिघलते जा रहे हैं, घास थल, जो घास थल है, घास के मैदान हैं, वो कृषि क्षेत्र में बदल दिए जा रहे हैं और वन को काटा जा रहा है, जिसके कारण आज मरुस्थल में रहने वाले जो कई जीव हैं, बस घास के मैदान में नहीं, मरुस्थल में रहने वाले भी जीवों को नुकसान पहुंच रहा है। वो अपना घर छोड़ने पे मजबूर हो गए हैं। यही कारण है कि आज पर्यावरण से संबंधित इतनी समस्याओं का मानव को सामना करना पड़ रहा है। पिछले 2000 वर्षों में पशुओं की 600 प्रजातियां और पौधों की 3000 से अधिक प्रजातियां विलुप्त हो चुकी हैं, नष्ट हो चुकी हैं। यही नहीं, प्रदूषण, खनन, वनों की कटाई, ये सबने प्रकृति को इतना नुकसान पहुंचाया है कि आज प्रकृति हश के कगार पर आ गई है। अनेक पर्यावरण सम्मेलन हुए, पर्यावरण संबंधित नियम बने, लेकिन मानव उनको मानने से इनकार कर देता है। यानी हम नियम कानून तो बनाते हैं लेकिन उनको मानते नहीं हैं, जिससे पर्यावरण का आज ह्रास होते जा रहा है और ये एक दिन पृथ्वी को अंत के कगार पर लाकर छोड़ देगा। तो इसी के साथ देखो हमारे जो topic है वो ख़त्म होता है। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें।